हेलो नमस्कार, मेरा नाम subodh chaurey है और ये मेरा दूसरा वीडियो है इकोनॉमिक के लेक्चर्स का। आज जो मैं टॉपिक आपको बताने वाला हूँ आपके सिलेबस में लिखा हुआ है डेवलपमेंटल Experience of India. तो ये टॉपिक को आपको कैसे डील करना है और कैसे इसमें से क्वेश्चंस बन सकते हैं, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये जो टॉपिक है इसमें जो वर्ड्स हैं उसको देख लेते हैं। Developmental Experience of India. So basically there is a difference between growth and development, right? So development क्या होता है? ऐसा growth, because growth is a part of development, ऐसा ग्रोथ uh, जिससे ह्यूमंस को क्या इफेक्ट पड़ा है, सोशल सेक्टर में क्या इफेक्ट पड़ा है, राइट? तो सिर्फ ये क्वांटिटेटिव मेजर टूल्स नहीं रहेगा, ये क्वालिटेटिव टूल्स भी हो जाएगा। So basically development is a qualitative tool. So India में अभी तक 2020 तक क्या क्या स्टेजेस रहे हैं डेवलपमेंट के और उसका एक्सपीरियंस इंडिया का कैसा रहा है। तो अगर इस टॉपिक को आप पढ़ेंगे तो इस टॉपिक को आप डिवाइड कर सकते हैं कुछ पार्ट्स के अंदर। सबसे पहले बेसिक जो इसका जनरल डिवीजन होता है वो दो पार्ट में होता है, बिफोर 1991 और आफ्टर 1991। बिकॉज उन्नीस सौ इक्यानवे में 1991 में हमारी एक न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आई थी जिसको हम लोग एलपीजी रिफॉर्म्स के रूप में जानते हैं। तो उसको आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला 1947 से लेके 1991 में एंड देन 1991 से लेके 2020 के बीच में। अच्छा, कई लोग 1947 के पहले भी इसमें कुछ चीज़ें पढ़ते हैं और लिखते भी हैं अगर क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहला एक स्ट्रेट फॉरवर्ड इसमें से क्वेश्चन जो आता है वो आता है कि write a short note on developmental experience of India, और ये क्वेश्चन आया हुआ है ऑलरेडी MPPSC में और रिपीटेड क्वेश्चन है, एक प्रोबेबल क्वेश्चन है जो आ सकता है आपके एग्जाम में। तो आप ये क्वेश्चन को कैसे प्रिपेयर करेंगे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आपने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया पूरे इंडिया के एक्सपीरियंस को। अब उसके उसके सब डिवीजन भी कर सकते हैं आप, जैसे कि 1947 से लेके 1991 के बीच का जो टाइम पीरियड है उसको आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, from 1947 to 1968 67 and then from 68 to 1991। और 1991 के बाद अगर आप देखेंगे फेजेस में डेवलपमेंट, तो 1991 से लेके लगभग लगभग 2004 तक हमारा डेवलपमेंट एक तरीके से हुआ है। 2004 से लेके 2014 तक हमारा डेवलपमेंट हुआ है और 2014 से लेके 2020 तक हमारा एक रेंज है। तो इस प्रकार के अलग-अलग सेक्शंस है। इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें लिखनी रहेगी। सबसे पहले आप देखेंगे कि 1947 में जब इंडिया आज़ाद हुआ, 1950 में हम लोग रिपब्लिक हुए, और रिपब्लिक होने के बाद प्लानिंग सिस्टम चालू हुआ, यहाँ पर 5 ईयर प्लान्स आए, राइट। एक डेवलपमेंटल फेज में प्लान जो रशिया से हमने लिया था उस तरीके से यहाँ प्लानिंग हुई, 12 5 इयर्स प्लान आए, बीच में रोलिंग प्लान्स भी आए। तो इन 5 इयर्स प्लान में कौन से कौन से डेवलपमेंट हुए, किस किस सेक्टर में हमारा एम्फेसिस है, एग्रीकल्चर में हमने कब एम्फेसिस किया है, पॉवर्टी इरेडिकेशन में कब हमने एम्फेसिस किया हुआ है, इंडस्ट्रीज में हमने कब एम्फेसिस किया हुआ है, तो ये आपके इस टॉपिक्स के अंदर ये पॉइंट्स आ जाएंगे। उसके बाद ग्रीन रिवॉल्यूशन को आप मेंशन कर सकते हैं। इसके अंदर हमने जितने भी बड़े-बड़े पी एस यूज लगाए हैं, स्टैब्लिश किए हैं, थर्मल पावर स्टेशंस लगाए हैं, आयरन स्टील इंडस्ट्रीज़ लगाई है हमने, इसको आप मेंशन कर सकते हैं। तो ये सारा का सारा कंटेंट इसके अंदर आप डाल सकते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे के पहले लाइसेंस राज बहुत सा हमारी इकोनॉमी क्लोज थी, उसके बाद हमारी इकोनॉमी ओपन हुई है। तो जो हमारी क्लोज्ड इकोनॉमी है उसके फीचर्स जो है उस समय किस प्रकार का ग्रोथ रहा है, और 1991 में जब हम एलपीजी रिफॉर्म आया है और हमारी इकोनॉमी ओपन हो गई है, तो ये पूरा एक्सपीरियंस थे। इसके अंदर क्या क्या टर्म्स आपको यूज़ करने हैं, इसके अंदर आपको आप डिमोनेटाइजेशन भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर इसके अंदर आप जीएसटी रिफॉर्म्स बहुत ज़रूरी है, जो रिसेंट टाइम के रिफॉर्म्स उसमें जीएसटी रिफॉर्म यूज़ कर सकते हैं। रिसेंटली कोविड नाइन्टीन में जो आत्मनिर्भर भारत स्कीम आई है उसको आप मेंशन कर सकते हैं। इसके पहले आप आईटी रिवॉल्यूशन के बारे में मेंशन कर सकते हैं कि भाई नाइनटीन एटीज़ के बाद आईटी रिवॉल्यूशन इंडिया में चालू हो गया था और करेंटली हम वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा आउटसोर्सिंग करने वाली कंट्री है इंडिया है, आईटी में बूम कर रही है। तो अभी सर्विस सेक्टर में हमारा बूम चल रहा है। अब मेक इन इंडिया इनिशिएटिव से हमने मेक इन इंडिया से हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन 4.0 भी चालू हो गया। तो आप ये देखेंगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस, नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेके 2020 का जो टाइम फ्रेम है उसमें हर एक टाइम में कुछ ना कुछ चीज़ें आगे बढ़ती गई है। तो आप ये सा-, जब आप इसको पढ़ेंगे, सारी चीज़ों को, economics को पढ़ेंगे, तो आपको जो अलग-अलग स्टेप बाय स्टेप जो चीज़ें दिखेगी उसको आप इसमें मेंशन कर सकते हैं। तो एक टॉपिक है आपका economics का, अगले दिन हम अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे। Okay, thank you so much.